ओम शान्तिम हम सभी इस्मर्ति स्वरूप होकर अपनी स्थिती को बहुत महान बनाएं बाबा में आकर हमें भिन भिन इस्मर्तियां दिलाई हैं और जगा दिया है हमारी चेतना को जगा दिया है हमारी इनर फीलिंग्स को ज़ा याद करें बाबा ने हमें याद दिलाया तुम कल्प व्रक्स की जड़ें हो जड़ों के द्वारा ही हम सब जानते हैं जड़ों के द्वारा ही रक्ष को भोजन पानी तब कुछ जाता है, हम जड़े हैं, हमारे द्वारा ही पूरे कल्प रक्ष को सक्तिया जाती हैं, हमारी संकल्पों की अनर्जी पूरे कल्प रक्ष में फैलती है जर आपना एक चित्र बनाएं, एक विजन बनाएं मेरे सिर के उपर ही कल्प रक्ष खड़ा है और मेरी जो भी स्थिती है, मेरे जो भी संकल्प है अठ्वा मेरी जैसी purity है और योग है, उस सब के vibrations इस पूरे कल्प रक्स में फैल रहे हैं, एक एक साखा को जाते हैं, और अगर हम negative सोचते हैं, तो ये negative energy भी ऐसे ही संपूर्ण कल्प रक्स में फैल जाती है, हमारी purity की power सबी आत्माओं को सत्यकर्प करने का बल देती है, उन्हें निस्पाव बनाती है, तो हम में से बहुत सारी आत्माएं, देवकुल की महान आत्माएं कल्प रक्स की जड़े हैं, और बाकी सारा सोधिये वन्स और चंद्रवन्स कल्प रक्स का तना है, तो हमें अपनी स्थिती पर बहुत ध्यान देना चाहिए, हमारी स्थिती साधारन रूप से न बीते, हमें महान कर तव्य करने हैं, हमारा जनम ही महान कारियों के लिए हुआ है, इसलिए इस स्मर्ति में सदा रहना है, कि मैं एक जिम्मेदार आत्मा हूँ, मैं साधारन नहीं हूँ, इसलिए न तो मेरे अंदर अलबेलापन होना चाहिए, न व्यार्थ और साधारन विचारों में जाने क्या, एक निचुरल संस्कार, हम अपने विचारों को महान बनाएं, अपने कारियों को महान बनाएं, जितने विचार महान होंगे, उतना ही हमारा जेवन महान होगा, हमारी इस्थिती महान होगी, और विचार करें, जड़े हमेशा अंडरग्राउंड होती हैं, मिट्टी में होती हैं, और महिमा होती है फूलों की और फलों की, पर महत्थो सारा है जडों का, अकर्चन होता है फूलों की तरफ, फलों की तरफ, हम भी जडे हैं, हम अंडरगाउंड हैं, हमें अपनी महिमा की कामना होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि जड़ों की महिमा नहीं होती है, जड़े तो इस्तंब होती हैं, जो पूरे व्रक्ष का सहारा होती हैं, जड़े अगर बाहर निकलने लगें किसी पोधे की, तो लोग उन्हें काट डालते हैं, उनकी दवाई बना लेते हैं, और इससे पेड कमजोर हो सकता है, हम मानचान की इच्छा से परे, स्रेश स्वमान में इस्तित रहें, और याद रखें, हमें तो स्वयम भगवान सम्बान दे रहा है, मनुस्यों से मान लेकर क्या करेंगे, तो आज सारा दिन हम इस स्वमान में रहेंगे, मैं कल्पवर्क्स की जड़ हूँ, जडों में हूँ, बिल्कुल जड़ हूँ मैं, और मेरे द्वारा पूरे कल्पवर्क्स को भोजन जाता है, और बीच-बीच में ये वीजन बनाएंगे, कि मेरे सिर के उपर ही कल्पवर्क्स है, और मेरी योग की तरंगें, मेरी आत्मा की शक्तियां, पवित्र मन के पवित्र वाइब्रेशन जैसे पूरे कल्पवर्क्स में फैल रहे हैं, बहुत संदर अनुभूती होगी, इससे निचुजरल रूप से सेवा होती रहेगी, हर घंटे में एक बार अपने सिर के उपर इस कल्पवर्क्स को निहा रहे हैं, और पूरे कल्पवर्क्स को सरेस्ट वाइब्रेशन देते र तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम श्यंति